दोस्तो हम study कर रहे हैं anchor tag की पिछले तीन टूरियल हम पढ़ चुके हैं anchor tag के बारे में और ये चौथा टूरियल है इस टूरियल में हम कुछ और attributes की बात करेंगे anchor tag के पहले आपको बताऊँगा कि name attribute के बारे में तो उसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर कुछ text लेकर आते है इसको और लास्ट में परेग्राफ को बंद कर रहा हूं परेग्राफ बंद कर दिया और दूसरा परेग्राफ मैंने स्टार्ट कर लिया हम एडिंग डाल दी इसकी h1 और h1 डालने के बाद में हम एडिंग को बंद किया यहां पर मैंने लिख दिया computer computer save किया save करके जो हम यहां देखते है तो देखो एक यहां पर computer लिखा रहा देखो हम एडिंग बनाकर मैंने लिख दिया है यहां पर laptop laptop save किया save करके रिफ्रेस करें इसी रिफ्रेस करके देखते हैं देखो नीचे यहां पर computer आगया और नीचे laptop आगे देखें ओपर नीचे देख रहे हैं यहां अगर हम अगर हमारे पास कुछ हो यहां पर बटन हो कि हम क्लिक करें और computer पर पहुंच जाए तो कैसे करें तो उसके लिए हम एक अट्रिभूट है का नेम उसका इस्तेमाल करते देखी कैसे पहले मैं थोड़ा थोड़ा देता हूँ अब हम यहां बार देखो कंपुटर से पहले यह जो कंपुटर है इससे पहले हम हम एंकर टैग लगाते हैं एंकर टैग्ट के बाद नेम मैं नेम इसको दे दिया पुरा नाम देज़ता हूँ मैं कम्प्यूटर मैंने नाम देजो कि अधिक करेर को मैंने नाम भी इसका एक हुझा ainda का कंपूटर दे-दिया और नीचे यहाँ पर माने लगाया यह हां के अंदर मैंने यहां पर लगाया एनकर टएग और यस अखेस को यहां पर बंद कर दिया और इसें कर टेक के बीच में नेम दे दिया इसको लैप टॉप ठीक है और इसको हम सेव करते हैं सेव करके यहां देखे तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा देखें अब मने यह नाम तो दे दिये इन नाम को मैं आप कॉल करूँगा उपर देखें यहां पर आए और यहां जाने के बाद पहरे लिख दिया मैंने कम्पूटर और दूसरे परग्राफ मैंने लिख दिया है यहां पर लैप्टॉप सेव करें और सेव करके यहां के देखें लैप्टॉप पर computer यह हमारे पास है अब मैं इनको अब जैसी हम इस पर हम यह चाहते हैं कि हम इस computer पर click करें फौरण हम यहां पहुच जाए जहां हमारा computer के heading लिखी हुई है तो उसके लिए हम क्या करते हैं यहां पर हम लगाते हैं anchor tag anchor tag लगाया और anchor tag को यहां पर बंद कर देते हैं देखे anchor tag को यहां बंद कर दिया यहां पर भी हम एक anchor tag लगाते हैं और anchor tag को यहां बंद कर देते हैं और इसमें इसके बीच में कर टेक के बीच में हम लगाते है एच रेफ हाइब रेफरेंस और जो हमने यहां पर नाम दिया है नाम यह कंप्यूटर यह नाम हम हैस लगा कर यहां पर हैस लगा कर उसको और कॉल कर लेते हैं और हम लिखते हैं कंप्यूटर ठीक है यह हमने लगा है laptop आप लेंग दे हाव लेप टोप इसको सेव क्टते है सेने अर्सक्त करके लिक्रांश करते हैं तो देखो यह Link हो जाते है एक भी लापत के बारे में पधना चैसरी मैं क्लिक की November पमाश।e आप इसके बाद में पढ़ने के बाद में लास्ट में की हम zwänge के वहां पर आप पर गोँछाए तो इसके लिए हम लास्ट में जो यह लास्ट होता है आपर यहाँ पर लगाते हैं HDRF और इसके बाद हम इस फार् Leer का जो नाम है वो दे दे देते हैं इसका नाम है index.html और इसको हम save करते हैं save, save किया और save करके यहां पर refresh करते हैं तो देखो, जो मैं इसे zoom कर लेता हूँ Ctrl प्लस दबा कर दोला zoom out हो गया है zoom करके मैं देखने के लिए zoom कर रहा है सिर्फ, हम यहां जाते हैं देखो computer, computer पर हमने click किया जिसी computer पर click किया computer पहुंच गया, हम computer को पूरा पढ़ लिए हम टॉप पर जाना चाहते हैं, जैसी click करेंगा टॉप पर पहुंच जाते हैं ऐसे हम laptop को पढ़ना चाहते हैं, laptop पर हम कोई click करें तो laptop पर हम last में laptop के नीचे भी यही लगा देते हैं तो बी आर भाले को पूरे को पूरे को हम ऐसी copy कर देते हैं इसे control C और यहां last में आकर हम इसे control V पेस्ट कर दिया हमें और save किया, यहां पर refresh किया refresh करने के बाद देखें इसमें जूम करके आपको दिखाना चाहता हूँ यहां पर laptop पर क्लिक किया, laptop पढ़के हम नीचे पाचे top पर जैसी क्लिक करेंगे तो दोस्तों इस tutorial में हमने anchor tag के एक attribute को study किया name attribute को तो अब हम anchor tag के दो attribute और पढ़ेंगे एक तो download और दूसरा href language तो हम इन दौनों attribute को अगले tutorial में study करेंगे ठीक है तो फिर मिलते हैं अगरे tutorial में